हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the teacher ji में। तो अभी के इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे friends pre De.El.Ed entrance exam जो अभी कंडक्ट हुई है उसके सामान्य मानसिक योग्यता वाले खंड को हम लोग देखेंगे। इसमें जो थर्टी प्रश्न है उस पर हम लोग विस्तृत चर्चा ना करते हुए शॉर्टकट में देखेंगे कि इन तीस प्रश्नों के क्या-क्या उत्तर होने वाले हैं। तो आप अपने उत्तर के साथ मिलान करिएगा और कमेंट के माध्यम से बताइएगा कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों में शेयर करिएगा और जो भी महत्वपूर्ण कमेंट रहेगा कमेंट के माध्यम से आप कमेंट को प्रेषित करिएगा। तो हमारा जो पहला प्रश्न है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सी आकृति श्रृंखला का अनुसरण करेगा? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है फ्रेंड्स वो है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ये ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, यदि किसी वर्ष गणतंत्र दिवस गुरुवार को मनाया तो स्वतंत्रता दिवस किस दिन मनाया जाएगा? तो फ्रेंड्स ये प्रश्न ही अपने आप में थोड़ा त्रुटिपूर्ण है तो इसको ज्ञात नहीं किया जा सकता, ये हमारा सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लुप्त संख्या को ज्ञात कीजिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखेंगे क्या होता है, जैसे हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं पंद्रह दूनी क्या हो जाएगा, तीस हो जाएगा। ठीक है, और दो सत्ते क्या हो जाएगा, चौदह हो जाएगा, और सात निये क्या हो जाएगा, तिरसठ हो जाएगा। तो अब हमें क्या करना है, पंद्रह निये करेंगे तो पंद्रह निये जब करेंगे हम लोग तो पंद्रह निये करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा वन थर्टी फाइव। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। चौथा प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से प्रश्न चिन्ह को किससे प्रतिस्थापित किया जाएगा? तो देख लो फ्रेंड्स इसमें क्या दिया हुआ है, जैसे हम लोग चार का स्क्वायर करेंगे तो क्या मिल जाएगा, सोलह मिल जाएगा, और एक का स्क्वायर एक ही रह जाएगा। ये वैसे ही यहाँ पे दो का स्क्वायर जब करेंगे तो ये चार मिल जाएगा, और सात का स्क्वायर करेंगे तो फोर्टी नाइन मिल जाएगा। साथ ही यहाँ पे चार का स्क्वायर करेंगे तो क्या मिल जाएगा, सोलह मिल जाएगा, और तीन का स्क्वायर करेंगे तो नौ मिल जाएगा। तो इसलिए हमारा ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, बिंदीदार रेखा पर पारदर्शी शीट को मोड़ने पर कैसा पैटर्न दिखाई देगा? तो ये बिंदीदार शीट दिया हुआ है ये वाला, ठीक है। जब इसको मोड़ेंगे तो इन चारों में से कौन सा शेप हमको दिखाई पड़ेगा ये हमें बताना है। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर बी है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
वह आकृति को चुने जो अन्य से भिन्न है। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे भी लकीर के माध्यम से आकृति बनी हुई, यहाँ भी लकीर के माध्यम से बनी हुई, यहाँ भी लकीर के माध्यम से बनी हुई है। लेकिन यहाँ पे क्या किया है, ये वृत्ताकार आकृति आपको दिखाई पड़ रही होगी और यही हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दीपक ने अपनी घड़ी मेज पर इस प्रकार रखी कि शाम छः बजे घंटे की सुई दक्षिण दिशा की ओर हो तो रात नौ बजे मिनट की सुई किस दिशा में होगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे दिन और रात की बात हो गई, यहाँ पे रात नौ बजे मिनट की सुई किस दिशा में होगी ये बताने की बात की गई है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर ए है। जब हम लोग घड़ी बनाएंगे तो ये उत्तर हो गया, माफ़ करना, ये दक्षिण हो गया और ये हो गया उत्तर, ये पूर्व हो गया और ये पश्चिम हो गया, है ना। तो जैसे यहाँ पे क्या बजेगा, यहाँ पे जब नौ बजेगा, छः बज रहा है, ठीक है, यहाँ पे जैसे छः बज रहा है तो घंटे की जो सुई है वो किस तरफ है, दक्षिण दिशा की तरफ है, ठीक है। और रात तो रात को क्या हो जाएगा, नौ जैसे बजेगा तो मिनट की सुई किस दिशा में होगी। अब ये नौ यहाँ पे जैसे बज रहा है, ठीक है, तो मिनट की सुई किस तरफ हो जाएगी, ये उत्तर की तरफ हो जाएगी फ्रेंड्स, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। You we का पुत्र है, एक्स वाई की माता और we you की पत्नी है। वी और एक्स का क्या संबंध है? तो इसमें क्या संबंध बताने के लिए स्पष्ट नहीं हो पा रहे है, तो ऑप्शन डी अपर्याप्त डेटा ये आ जाएगा हमारे उत्तर के रूप में। अगला प्रश्न है, श्रृंखला में लुप्त पद को ज्ञात करें। तो फ्रेंड्स, इसमें जो उत्तर आ जाएगा वो आ जाएगा option number A, O F इसमें आ जाएगा। अगला प्रश्न है, उस उत्तर आकृति का चयन करें जिसमें प्रश्न आकृति छिपी हुई है। तो जो छिपी हुई आकृति है उसी को हमें पता करना है। इन चारों आकृतियों में से क्या करेंगे हम लोग, फाइंड आउट करेंगे कि ये, ये वाली जो आकृति है वो कौन सी इन चारों आकृति में किसमें छिपी हुई है। तो फ्रेंड्स, वैसे तो दो पैटर्न आपको दिखाई पड़ जाएगा सेम आकृति टाइप का, एक इसमें दिखाई पड़ेगा और एक इसमें दिखाई पड़ेगा। तो जो बेहतर जो उत्तर है वो ऑप्शन नंबर बी रहेगा। क्यों रहेगा, इसका कारण भी है। क्यों? क्योंकि इसमें जो वाई बनी हुई है ये पूरा चिपका हुआ वाई बना हुआ है, ठीक है, ये चिपका हुआ वाई बना हुआ है, वाई जैसी आकृति बनी हुई है, लेकिन इसमें जो वाई आकृति बनी हुई है वो थोड़ा हटके बनी हुई है, ठीक है। यहाँ पर भी वाई टाइप की आकृति आपको दिखाई पड़ रही होगी, लेकिन यहाँ की वाई आकृति जो है वो बिल्कुल अलग है, ठीक, एक रेखा में नहीं है वो, इसलिए हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, चार विकल्पों में से एक उपयुक्त आकृति का चयन करें जो आकृति मैट्रिक्स को पूरा करे। आपको देखते ही इस प्रश्न को सॉल्व कर लेना था, क्योंकि देखो यहाँ पे ये जो ये आकृति, ये इन दोनों में देखना, दोनों में ये रेखा जो है वो क्या है, बाहर निकली हुई है। और इन आकृतियों को जब हम लोग देखते हैं तो ये केवल इस आकृति में जो रेखाएं वो क्या हुई है, बाहर गई हुई है। तो इसलिए ऑप्शन बी हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, दी गई प्रतिक्रियाओं में से कौन सा आरोही क्रम में अर्थपूर्ण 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 क्रम होगा? तो फ्रेंड्स देख लेते हैं, ये छोटे से बड़े क्रम में हमको जाना है। तो पहले इसमें सबसे छोटा कौन सा है, ये जीरो से शुरू हो रही है, ये जीरो के बाद ये यहाँ तेरह से शुरू हो रही है, तेरह के बाद उन्नीस से शुरू हो रही है और लास्ट में ये बीस आ जा रही है। ठीक है, तो हमें क्या करना है, पहले क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा। तो ए देख लेते हैं किसमें किसमें है। तो ये तीनों में ए है, है ना, इन तीनों में ए दिखाई पड़ रहा है, लेकिन इन तीनों में से ही हमें एक को सिलेक्ट करना होगा। ठीक है, ये ये तो एलिमिनेट हो जाएगा, ये वाला ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा। तो देखो पहले ए आ गया, फिर तेरह किसमें, सी में है, तो ये सी, ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, ए सी बी डी। अगला प्रश्न है, ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट को दर्पण में देखने पर क्या बजेगा? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है, सटीक उत्तर, वो ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। ठीक है, बारह बजकर पंद्रह मिनट। अगला प्रश्न है, उत्तर आकृतियों में से उपयुक्त आकृति का चयन करें जो प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित करेगा। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यदि उत्तर पूर्व उत्तर हो जाए और उत्तर पश्चिम पश्चिम हो जाए तो पूर्व क्या हो जाएगा? फ्रेंड्स जब हम लोग मैप बनाते हैं, उत्तर जैसे हम लोग दिशा के बारे में बनाते हैं, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये वाला एरिया, ये वाला उत्तर हो गया, ये हो गया दक्षिण, ये पूर्व हो गया और ये हो गया पश्चिम। ठीक है, तो ये बीच वाला हिस्सा उत्तर पूर्व कहला जाएगा, ये बीच वाला हिस्सा क्या कहला जाएगा, उत्तर पश्चिम कहलाएगा। ठीक है, तो पूर्व क्या होगा ये हमें बताना है। तो वो पूर्व क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, पूर्व हो जाएगा दक्षिण पूर्व। ठीक है, क्योंकि ये बीच वाला हिस्सा क्या हो जाएगा, दक्षिण पूर्व हो जाएगा। अगला प्रश्न, एक निश्चित कोड में आर्मी को एस ओ बी लिखा जाता है तो जज को उस कोड में कैसे लिखा जाएगा? बहुत ही आसान सा प्रश्न है फ्रेंड्स, वैसे रीजनिंग का प्रश्न वैसे ज़्यादा कठिन नहीं दिखाई पड़ रहा है। देखो यहाँ पे ए क्या हो गया, यहाँ ए हो गया है। अब हमें जे को यहाँ पे जे के रूप में पहले देखना है, तो जे दो ऑप्शन में आपको जे दिखाई पड़ रहा होगा। ठीक है, तो ये बाकी दो, ये ये वाला ऑप्शन और ये वाला ऑप्शन तो एलिमिनेट हो जाएगा, option A option C eliminate हो जाएगा। ठीक है, अब क्या देखना है, आर देखना है। आर के बाद क्या आता है, एस आता है। ये आर के बाद एस आ गया यहाँ पे, तो यहाँ यू के बाद क्या आ जाएगा, वी आएगा, तो ये वी, ठीक है। इस प्रकार हमारा ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगर हॉट को जी एन एस के रूप में कोड करते हैं तो कोल्ड को कैसे कोड किया जाएगा? ये भी बहुत ही आसान सा प्रश्न है। देखो एच, एच के पहले क्या आ जाता है, एच के पहले जी आता है, एच के पहले क्या आ जाता है, जी, जी एच बोलते हैं ना। तो ऐसे ही अब सी के पहले हम क्या मिल जाएगा, हमें बी मिल जाएगा। तो बी किसमें ऑप्शन में, ये ऑप्शन ए में ही दिखाई पड़ रहा है बी, तो ये ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन सा शब्द दूसरों से संबंधित नहीं है? तो ये भी बहुत ही आसान सा प्रश्न दिखाई पड़ रहा है, ये ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। यदि एम एन रेखा पर एक दर्पण रखा जाए तो दिए गए शब्द में से कौन सा शब्द दिए गए शब्द का सही प्रतिबिंब है? ये प्रश्न जो है स्टूडेंट लोगों को फंसाने के लिए दिया गया है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जल्दबाजी में क्या किए होंगे, ऑप्शन नंबर ए के साथ चले गए होंगे, लेकिन ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही नहीं है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा, क्योंकि एन जो है उल्टा बनेगा, जबकि ऑप्शन नंबर ए में एन जो है सीधा सीधा बना हुआ दिखाई पड़ रहा है। क्वेश्चन नंबर बीस है, यदि एस का अर्थ माइनस क्यू का अर्थ है मल्टीप्लाई are का अर्थ है भाग है और पी का अर्थ धन है, तो वन पी पैंतालीस R two Q two S four equal to क्या होगा, ये हमें बताना है। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है option number B forty two. अगला प्रश्न, ये प्रश्न डाउटफुल है फ्रेंड्स। अगर एट सेवन नाइन बराबर नाइन, सिक्स टू फाइव बराबर वन तथा five eight six equal to nine है तो सेवन एट फाइव बराबर क्या होगा, ये हमें बताना है। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का जो उत्तर है वो सेवन भी हो सकता है और नाइन भी हो सकता है और एक हिसाब से एट भी हो सकता है। ये थोड़ा डाउट है वाला प्रश्न है कि इसका उत्तर किस प्रकार से लेंगे। कौन सी संख्या उन मालिकों को इंगित करता है जो न इंजीनियर है न ही अच्छे प्रशासक हैं? तो फ्रेंड्स बहुत ही आसान सा प्रश्न है, थोड़ा सा दिमाग लगाने की आवश्यकता थी। जी वाला क्या दिखाता है? जी वाला, जी वाला दिखा रहा है मालिक को, और मालिक केवल कितने हैं? ये मालिक वाले केवल दो दिखाई पड़ रहे हैं और दो ऑप्शन में कहाँ पे? ऑप्शन नंबर सी में। यही हमारा उत्तर हो जाएगा।
निम्नलिखित में से किस आरेख द्वारा त्रिभुज, चतुर्भुज और वर्ग के बीच संबंध को सबसे अच्छा चित्रित किया जा सकता है? तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है option number option number D इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। देखो कैसे होगा। एक एक चतुर्भुज, जैसे एक ये चतुर्भुज है तो चतुर्भुज क्या है, वर्ग भी वर्ग भी चतुर्भुज हो सकता है, ठीक है, लेकिन चतुर्भुज वर्ग नहीं हो सकता, ध्यान रखना है ना। चतुर्भुज वर्ग नहीं हो सकता, लेकिन वर्ग जो है वो चतुर्भुज हो सकता है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये वर्ग हमारे चतुर्भुज में भी आ जाएगा और वर्ग में भी आ जाएगा, ठीक है। तो ये मान लेते हैं ये चतुर्भुज है, तो ये मान लेते हैं ये वर्ग है और वर्ग ही क्या हो गया, चतुर्भुज हो गया। और ये ऑप्शन हो गया हमारा त्रिभुज के लिए, ये जो बाहर में है वो त्रिभुज के लिए हो गया। तो ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। दिए गए समीकरण को संतुलित करने और स्टार चिन्हों को प्रतिस्थापित करने के लिए गणितीय संकेतों के सही संयोजन का चयन करें। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर बी, भाग वाला पहले आएगा, भाग धन बराबर और गुणा। अगला प्रश्न है, अंग्रेजी वर्णमाला में बाईं ओर से एल का स्थान ज्ञात कीजिए। तो जब हम लोग बाईं ओर से देखेंगे तो ये बाईं ओर से हम लोग जाते जा रहे हैं, ये हमारा बाईं ओर है, ठीक है, ये हमारा बाईं ओर से शुरुआत हो रही है, ठीक है। ऐसे बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे। मान लेते हैं हम यहाँ से ए लिखे, यहाँ पे बी लिखे, यहाँ सी डी ई, ऐसे करके जब बढ़ते जाएंगे तो यही हमारा बायां साइड कहलाएगा, ठीक है। बायां साइड से हम लोग बढ़ते जा रहे हैं, तो बायां साइड से जो एल का स्थान है वो है ऑप्शन नंबर ए बारह हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर आकृतियों में से उपयुक्त आकृति का चयन करें जो प्रश्न आकृति के प्रश्न चिन्हों को प्रतिस्थापित करेगा। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न, श्रृंखला B K K D M M F O J S S के लुप्त अक्षरों को ज्ञात कीजिए। जो खाली जगह दिखाई पड़ रहा है यहाँ पे क्या आएगा ये हमें बताना है, ठीक है। तो जब हम लोग क्रम को देखेंगे तो हमारा जो ऑप्शन नंबर डी है वो सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उस आरेख का चयन करें जो गेहूं, मक्का और अनाज के बीच संबंध को सही ढंग से दर्शाता है। तो फ्रेंड्स, बहुत ही आसान सा प्रश्न है, थोड़ा सा दिमाग लगाने की बस आवश्यकता थी। देखिए क्या है, ये हमारा अनाज हो गया और अनाज में क्या क्या आ जाता है, गेहूं भी आ जाएगा और मक्का भी आ जाएगा। ऐसी आकृति कहाँ पे दिखाई पड़ रही है, तो ऑप्शन नंबर बी में दिखाई पड़ रही है, इसलिए ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगर दो की घातांक दो की घातांक भागित चार बराबर दो और चार की चौबल करेंगे तो भाग आठ बराबर बत्तीस है तो छः का स्क्वायर भागित चार का मूल्य क्या होगा? तो देखो क्या होगा इसमें, जैसे हमने दो का क्या किया, दो का हमने किया घात किया, ठीक है, तो ये क्या आ जाएगा, दो दूनी चार और चार दूनी आठ हो जाएगा। और आठ को जब हम लोग चार से क्या करेंगे, भाग करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, दो मिल जाएगा, जो यहाँ पे मिल चुका है। अब चार का जब हम लोग चौबार करेंगे, ठीक है, तो चार चौक चौ सोलह, सोलह चौक चौंसठ और चौंसठ चौक क्या हो जाएगा, दो सौ छप्पन, ठीक है। दो सौ छप्पन को जब हम लोग बत्तीस से भाग करेंगे, माफ़ करना आठ से भाग करेंगे तो क्या प्राप्त हो जाएगा हमें, बत्तीस प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। वैसे ही जब छत्तीस, छः का स्क्वायर करेंगे तो कितना मिलेगा हमें, छत्तीस, और छत्तीस को जब हम लोग चार से क्या करेंगे, भाग करेंगे तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, नौ प्राप्त हो जाएगा। नौ कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर ए में है। अगला प्रश्न है, यदि दिए गए चित्र को मोड़कर घन बनाया जाए तो छः अंक के विपरीत सतह पर कितने अंक वाला सतह आएगा? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि जब हम लोग मुड़ेंगे तो छः के विपरीत क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, ठीक है। तो ये थे सामान्य मानसिक योग्यता के थर्टी प्रश्न। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को अपना प्यार सम्मान जरूर दीजिएगा फ्रेंड्स। बाकी के पार्ट है मैं मॉर्निंग टाइम में अपलोड करूंगा और ऐसी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल the teacher ji के साथ बने रहिए। तब तक के लिए धन्यवाद।